शाशन हो या प्रससन, सिक्षा हो या स्वास्त, हर जगा महिला शक्ती कंधे से कंधा मिला कर देश की तरक्की में अपना योगदान दे रही है। कुछ ऐसी ही बदलती हुई तस्वीर हमारे सामने आई है। और ये तस्वीर होली के आउसर पर अपने निजी तेवहर छोड़ कर अपनी सेवा दे रही बेटमा टी आई मीना करनावत की। करनावत ने महिला दीवस पर महिलाओं को हार नहीं मानने लगातार प्रयास कर सफलता पाने के लिए संदेश दे कर प्रयरित किया। सके और आप से प्रयरित हो सके इस अंदेश मेरा महिलाओं के लिए। सबसे पहले सभी महिलाओं को मेरी और से बहुत-बहुत सुपकामना है। अपने जीवन में महिलाओं का एक विशेश योगदान रहता है। चाहे वो घर के छेतर में हो, उसमें एक अच्छी मा, एक बैटी और एक पत्नी का रोल अदा करती है। और सेकिंड पार्ट में जो है राजजिती की स्तर हो, चाहे प्रशासनी की स्तर हो, अच्छे उच इस तरों पे महिलाओं आसीन है। और पूरुष से कम उनको आखा नहीं जा सकता है। महिलाओं पूरुष से बरावर कंदे से गंदा मिलाकर काम करती है। और अपना युगदान देती है। और महिलाओं के संबंद में हम ये बोलेंगे कि हमेशा महिलाओं को अपना एम निर्धारी करके अच्छे उच पदों पर आश्चिन रहना चाहिए। और अपने जो भी गोल है उसको पाने के लिए हर संभव प्रयास के करना चाहिए। अपने जीवन में समाज में और परिवार में और अपने देश का नाम रोशन करें। और मैं जो यही चाहूंगी और यही आशा करूंगी उस सभी से। और मैं थाना प्रभारी मीना करना ह। थाना प्रभारी बेटमा। इस पत्क के आने के लिए मुझे बच्पन से ही काफी इस्टेगल करना पड़ा। हर चेत्र में पढ़ाई के चेत्र में हो। चाहे एथलेट हूँ मैं अच्छी एथलेट रही हूँ। कई लोगों के समाज में कई तरह के लोग रहते हैं जो कि अच्छा नहीं समझते हैं। पर हमने हर चीज को अवाइट करके अपना एक एम बनाया कि मुझे वहां तक पहुच रहा है। वह मैंने जो ठाना है और जो मैंने सोचा था बच्पन से वह मुझे प्राप्त हुआ। हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चेनल अज़व्य 24 न्यूज। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें। कर दो झाल झाल कर दो